हेलो दोस्त लोग को मैं श्रीनिवासन हूँ। तीस साल का ऊपर का कंस्ट्रक्शन का अनुभव है। यहाँ आपको box type water proofing basement में कैसा किया जाता है वो hindi में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरे hindi उच्चारण में गलत हो गए तो माफ़ कीजिएगा। waterproofing basement में कैसा किया जाता है? waterproofing क्या होता है? waterproofing एक ऐसी एक मजबूत दीवार होता है जो बाहर का पानी अंदर आने से और अंदर का पानी बिल्डिंग से बाहर जाने को रोकता है। ये जो हाइड्रोस्टैटिक वेट है, जैसा जैसा बढ़ता है पानी का लेवल ऊपर आता है। ये पानी के लेवल ऊपर आने के कारण पानी बिल्डिंग के अंदर आ सकता है, बाहर भी जा सकता है। ये ज़्यादा से जहाँ होता है जहाँ वाटर बॉडी, जिसको जैसा पानी का तालाब ये सब जहाँ रहता है वहाँ ज़्यादा होता है। ये, ये क्या होता है, ये पानी ये आपको बिल्डिंग के अंदर घुसने से कंक्रीटिंग के पोरस में जाके कंक्रीटिंग को ख़राब करने का कोशिश करता है। ये जो पिक्चर जो दिखाया गया वो आपको पता चलेगा आपका waterproofing कैसा किया जाता है। waterproofing का महत्वपूर्ण क्या होता है? waterproofing एक ऐसी चीज़ है, एक मजबूत दीवार है जो आपको बिल्डिंग का बेसमेंट, स्विमिंग पूल का बाहर का दीवार से पानी अंदर आने से, अंदर का पानी बाहर जाने से रोकता है। ये जो अंदर का पानी बाहर जाने से, बाहर का पानी अंदर आने से ये बिल्डिंग को बहुत नुकसान पहुंचाता है। ये जैसे ये कंटिन्यूस होता रहेगा आपको बिल्डिंग का स्ट्रक्चरल डैमेज भी हो सकता है। पानी का प्रभाव आग का प्रभाव का बात होता है, सो इसकी रेली ये, ये, ये पानी का डैमेज क्या-क्या होता है मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। लकड़ी के जो स्ट्रक्चर है उसका ख़राब कर देंगी, आपको रेनफोर्समेंट का कोरोशन करेगा, लोखंड का कॉलम, लोखंड की दरवाज़ा है, ये सब करोशन होने का डर रहता है। और प्लास्टर बोर्ड का पुका जाता है और दीवार में लगी हुई है आर्टिस्टिक स्टाइल को छुट्टा कर देंगे। जो इलेक्ट्रिकल रिस्क है, शॉर्ट सर्किट जैसा इलेक्ट्रिकल रिस्क हो सकता है, पेंट को डैमेज कर सकता है, तबीयत के इश्यू भी हो सकता है सोगिनेस का कारण। ये waterproofing को आप अच्छे से प्लान करके सिस्टमेटिकली करेंगे, ये सब तकलीफें आपको कम।
Box type waterproofing, ये ये जो बॉक्स टाइप waterproofing जो ज़मीन के नीचे जो स्ट्रक्चर होता है, जैसे ही आपकी बेसमेंट है, स्विमिंग पूल है, लिफ्ट पिट है, यहाँ किया जाता है। ये एक ऐसी waterproofing सिस्टम है, ये पानी का प्रेशर को रोक सकता है। ये जो बॉक्स टाइप waterproofing हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा से जगह में किया जाता है। ये पहली बार हिंदुस्तान में चर्चगेट स्टेशन में किया गया। उसकी सफलता और के कारण ये बहुत सारे से हिंदुस्तान का बहुत जगह में वापरा जाता है। ये आपको जो बाजू का जो पिक्चर है आपको ये समझा सकता है बॉक्स टाइप waterproofing का बेसमेंट कैसा बिठाया जाता है। ये बॉक्स टाइप waterproofing करने के लिए आपको एक चार का सीमेंट मोटर waterproofing कंपाउंड के साथ में मिला के पीसीसी के ऊपर बिछाया जाता है। इसको ऊपर साहबा स्टोन दो बाई दो नहीं तो दो बाई तीन को बिठाया जाता है। इसकी जो जॉइंट्स हैं आगे पीछे रहना चाहिए, जैसा इसका मतलब स्टैगर होना जरूरी है। टाइल्स बिठाने के बाद रेती माल एक तीन से मिला के इसकी जॉइंट्स में फिल किया जाता है। वो जॉइंट्स में पंद्रह से लेकर दस एम एम का मेटल घुसाया जाता है। इसको ऊपर आपको एक तीन का जो सीमेंट रेती माल है waterproofing के साथ में मिला के प्लास्टर जैसा बिछाया जाएगा। उसको थिकनेस है कम से कम 20 से लेके 25 एम एम होना जरूरी है। इसको क्यूरिंग करना सात दिन तक बहुत ज़रूरी है। ये जो प्लास्टर सरफेस के ऊपर आपका राफ्ट का सलिया बांधा जाता है, कंक्रीटिंग किया जाता है और बाहर का रिटेनिंग वॉल भी किया जाता है। ये जो बार ये साहबा टाइल्स है, रिटेनिंग वॉल का बार वर्टिकली लगाया जाता है तो वो पानी का आने का रोकने के लिए। ये जो साहबा टाइल बिठाने के बाद उसको चारों तरफ से सीमेंट का लगाना जरूरी है और ये लगाने के बाद ये साहबा टाइल का थोड़ा दीवार का साथ में दबा के पकड़ना पड़ेगा, किसका कारण ये पका उस दीवार का। ये साहबा स्टोन वर्टिकली दीवार को बाहर बिठाया जाता है। ये जो आपको पिक्चर है ये बताएँगे। सीमेंट पेस्ट है ये साहबा स्टाइल का चारों तरफ से लगाया जाता है।
एक टाइम पे आप एक मीटर का ही वर्टिकल साबा टाइल बिठा सकने बिठाने का जॉइंट्स हैं, एक दो का सीमेंट मोटर से मिलाया जाता है। इसके बाद उसको ग्राउट किया जाएगा। ग्राउट करने के बाद उसको क्यूरिंग कम से कम सात दिन तक करना है। ये प्रोसेस का कारण आपका पूरा स्ट्रक्चर एक बॉक्स टाइप का स्ट्रक्चर बन जाएगा, जिसका कारण आप अंदर आने का रोकता है। फ्लोर लेवल में कैसा बिछाया जाता है, ये आपको पिक्चर दिखाएँगे। वर्टिकल में कैसा बिठाया जाता है, इसको भी ये पिक्चर समझाएँगे। बेसमेंट का ड्रेनेज कैसा बिठाया जाता है? आप बेसमेंट का बाहर दो फुट बाई तीन फुट का एक ड्रेनेज बनाने का, उसको है आप ईंट का टुकड़ा, कड़ी इससे फिलिंग करना है, जो है आपको फिलर मटेरियल जैसा काम करेगा। इसको ऊपर आपको जो भी डिजाइनर टाइल्स हैं वो बिठा सकता है। ये पाथवे के बाद आपका एक ट्रेंच ऑल अराउंड बिल्डिंग का फेरी फेरी में खोदना ज़रूरी है। ये जो हाईएस्ट लेवल है, जो आपका जो ट्रेंच का है, वो कम से कम 15 centimetre bottom of the basement के नीचे रहना चाहिए। और होल वाला पाइप जिसको बोलते हैं परफोरेटेड पाइप है 300 नहीं तो 450 का डाया का स्लोप में बिठाया जाता है। ये जॉइंट्स, ये पाइप का जॉइंट्स हैं, कभी फिलअप नहीं करना। ये जो है हर कोई कलेक्टिंग चैम्बर में आपको पानी भरते जाएगा। इस चैम्बर को आपको अंदर बाहर प्लास्टर नहीं करना है, क्योंकि बाहर का पानी अंदर आ जावे, अंदर का पानी बाहर चला जावे। ये परफोरेटेड पाइप्स हैं, उसको ऊपर आपने ईंट का टुकड़ा, कड़ी ये सब बिछाने का, so act as a filler material. जो आपका परफोरेटेड पाइप कैसा बिठाना है, ये बाजू वाला इमेज आपको बता। प्रोसीजर, ये जो पानी है, अंडरग्राउंड का पानी है, फिलर मीडिया के थ्रू ऊपर आएगा। जैसे अपन ऑलरेडी स्लोप प्रोवाइड किया गया, ये पानी स्लोप के थ्रू एकदम आखिरी खड्डे में चला जाएँगे। वहाँ से आप उसको पंप लगा के बाहर का स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज में छोड़ सकता है। पाइप कैसा बिठाना है ये आपको बाजू वाला इमेज बताएँगे। खराब वाला सॉइल का फाउंडेशन कैसा ट्रीटमेंट किया जाता है। ये जो खराब वाला जो सॉइल है वो बिल्डिंग का से डिस्कनेक्ट करना बहुत ज़रूरी है और इसके चारों तरफ से एक ट्रेंच बनाना है, सो that जो पानी जो अक्यूमुलेट होगा वो एकदम नीचे का पिट में चला जाएगा।
ये ये ट्रेंच का जो बॉटम बेड रहता है उसको अच्छे से स्लोप में मेंटेन करना है। उसको ग्रावल और कड़ी से फिलिंग करना है which act as a filler mid summary आजकल पब्लिक को बहुत समझ जानकारी होगी waterproofing कैसा किया जाता है। सो और ये भी समझता है waterproofing बराबर नहीं करने से उसकी बिल्डिंग का नुकसान हो सकता है। waterproofing एक ऐसी एक चीज़ है, ये बिल्डिंग का महत्वपूर्ण अंक है। ये चार तरीके से ये waterproofing सक्सेसफुल होने का कारण रहता है। ये आपको जो डिज़ाइन है शुरुआत में अच्छे से प्लान कीजिएगा। कौन सा प्रोडक्ट वापरना वो भी पहले से सेलेक्ट किया जाएगा। उसको जो एप्लीकेशन प्रोसीजर भी बराबर करना ज़रूरी है। ये सब करना के बिना ये waterproofing फेल हो सकता है, वो बहुत नुकसान पहुंचाएगा आपको। आप ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। आपको कोई भी क्वेरीज होगा तो आप मेरे को लिख सकता है। ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिए, आप प्रश्न शेयर कीजिएगा। ये हमारा hindi कमज़ोर होगा तो मुझे माफ़ कीजिएगा। अगले प्रेजेंटेशन में मैं कोशिश करूँगा इसको सही करने का।